नमस्कार बागवान भाइयों, आज फिर से आप लोगों के बीच इस वीडियो के माध्यम से एक महत्वपूर्ण जानकारी आप लोगों के बीच साझा करने जा रहा हूँ। तो बागवान भाइयों, आज हम जो आप लोगों के बीच जिस विषय को लेके आए हैं, वैसे तो आप सभी अवगत है क्योंकि सभी लोग सेब की बागवानी काफ़ी समय से कर रहे हैं। तो आज हम जिस विषय में बात करना चाहेंगे वो है Post harvest management की सेब तुड़ान के बाद सेब में कौन कौन से कार्य किया जाए और नेक्स्ट ईयर की जो फसल है वो कैसे आप उसको सुचारू रखें। जो फसल इस साल थी वो वैसी फसल नेक्स्ट ईयर कैसे रहे, उसके लिए Post harvest management बहुत ही ज़रूरी है। तो बागवान भाइयों, मैक्सिमम युवाओं को पता है कि Post harvest में क्या करना है, कौन सी खाद डालनी है, कौन सी स्प्रे करनी है। फिर भी हम इस वीडियो के माध्यम से अपना एक्सपीरियंस आप लोगों के बीच शेयर करना चाहेंगे। तो सबसे पहले Post harvest management में जो पहली स्प्रे होनी है वो होती है ब्लाइटॉक्स की, या आप कोई भी और दूसरा कॉपर ऑक्सीक्लोराइड डाल सकते हैं। क्योंकि इस समय क्या है कि सबसे पहले कि जब हम सेब तोड़ते हैं उस समय सेब में कई तरह के घाव पड़ जाए। जब सेब तोड़ते हैं वहाँ भी घाव पड़ता है और दूसरी चीज़ है कि बी में भी टूट जाता है और टहनियाँ भी टूट जाती है, जिससे इन्फेक्शन का डर रहता है। तो इसलिए बागवान भाई 600 ग्राम ब्लाइटॉक्स 200 लीटर पानी में डाले, नहीं तो उसके साथ एक और प्रोडक्ट आता है जो सिंगल डाल सकते हैं हम, कॉप्रोफिक्स आता है यूपीएल का। तो इसमें कॉपर सल्फेट सैंतालीस पॉइंट पंद्रह परसेंट और मैनकोजेब तीस परसेंट है और ये काफ़ी बढ़िया फंगिसाइड है आफ्टर Post harvest पहली स्प्रे। तो इसको हम 500 ग्राम डाल सकते हैं 200 लीटर पानी में और ब्लाइटॉक्स को 600 ग्राम डाल सकते हैं 200 लीटर पानी में। इसको डालने का जो मेन तात्पर्य है कि जो भी आपकी बीमे टूटी है या सेब जहाँ से निकलता है घाव पड़ते हैं उस पर कोई फंगस अटैक ना करे या इंसेक्ट कोई अटैक ना करे, उसके लिए हम फंगिसाइड को का डालना बहुत ज़रूरी है। इस स्प्रे को आप छः दिन सेब तुड़ान के एक हफ्ते बाद डालें और उसके बाद मैक्सिमम बागवान क्या करते हैं कि सेब तुड़ान के बाद तुरंत सॉइल में खाद दे देते हैं या ऊपर यूरिया की स्प्रे कर दे देते कर देते हैं। तो बागवान भाइयों, ये जो प्रैक्टिस है मेरे हिसाब से बहुत गलत है कि एकदम ही आप Post harvest management में जो खादों का मिश्रण है, जो आप खादें या स्प्रे देते हैं वो ना दें, क्योंकि इस समय क्या है कि सेब तुड़ान के बाद जो प्लांट नई ग्रोथ की तरफ काफ़ी भागता है, रूट डेवलपमेंट काफ़ी ज़्यादा रहती है। जो भी आप फर्टिलाइज़र या एनपीके की स्प्रे देंगे वो तुरंत प्लांट ले लेगा, अपटेक कर लेगा और नेक्स्ट ईयर के लिए वो एनर्जी नहीं बचेगी। तो हम लोगों को क्या करना है कि जो भी हम अभी चाहे फर्टिलाइज़र दे, चाहे फंगिसाइड, चाहे माइक्रोन्यूट्रेंट दे, वो नेक्स्ट ईयर के लिए रिजर्व करवाना है प्लांट को कि यदि वो प्लांट जो हम दे रहे हैं उसको ऑब्जर्व करके अपने पास स्टोर में रखे तो वो धीरे धीरे करके विंटर में जनवरी फरवरी फरवरी के बाद ही उसको प्लांट लेना शुरू करता है। तो ये ध्यान देने वाले विषय है। तो तुरंत पाँच छः दिन के बाद आप फंगिसाइड डाल सकते हैं, लेकिन उसके पंद्रह से बीस दिन यदि आपके लीफ काफ़ी बढ़िया है तो आप पंद्रह से बीस दिन के बाद नाइट्रोजन, ठीक है जी, उसमें चाहे आप उन्नीस उन्नीस की स्प्रे दे सकते हैं, लेकिन मैक्सिमम बागवान इस समय यूरिया की स्प्रे करते हैं। तो हमारे अनुसार यूरिया एक किलो से दो किलो तक की यूरिया पड़नी चाहिए, वो भी पंद्रह से बीस दिन के साथ। और उसके साथ आप बोरोन डाल सकते हैं, जिंक डाल सकते हैं, और सबसे जो इम्पोर्टेंट चीज़ है वो है मैग्नीशियम। मैग्नीशियम इसलिए डलवाते हैं कि इस समय क्या है कि पौधे का जो क्लोरोफिल है काफ़ी उड़ जाता है, तो क्लोरोफिल को रीट रीटेक करने के लिए, दोबारा लाने के लिए हमारे को मैग्नीशियम डालना काफ़ी ज़रूरी है। तो बोरोन आप ढाई सौ ग्राम डाल सकते हैं, जिंक आप सौ ग्राम डाल सकते हैं, और मैग्नीशियम आप सौ से डेढ़ सौ ग्राम डाल सकते हैं, जिससे कि जो माइक्रो न्यूट्रिएंट हमने अभी प्लांट को दी है तो उसको वो इस समय अपटेक ना करे, क्योंकि हमने यदि पंद्रह दिन बीस दिन बाद डालेंगे तो प्लांट की ग्रोथ वहाँ रुक जाती है। तो जो हम चीज़ें फॉलियर के थ्रू दे रहे हो, पत्तों के थ्रू, प्लांट उसको अपने पास स्टोर करके रखेगा नेक्स्ट ईयर की फसल के लिए, जब से हमारा सीज़न स्टार्ट होता है। तो इसके साथ साथ ही अभी फर्टिलाइज़र की बात करें तो फर्टिलाइज़र डालना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि प्लांट ने क्या है कि जो उसके पास एनर्जी थी, जो उसके पास एक काफ़ी पावर थी, यदि एनर्जी की बात करें, जो उसके पास माइक्रो न्यूट्रिएंट थे, जो भी उसके पास सारी एनर्जी थी, वो उसने कन्वर्ट कर दी फ्रूट को डेवलप करने के लिए। इस टाइम प्लांट काफ़ी वीक है, तो उसको हमको खाना देना बहुत ज़रूरी है। तो इसलिए आप सॉइल में यदि रॉयल की बात की जाए तो अभी आप मैक्सिमम बागवान बारह बत्तीस सोलह भी देते हैं, पंद्रह पंद्रह भी देते हैं। तो यदि हम अपनी बात करें तो हम इस बार बीस दस दस का मिश्रण एक से डेढ़ किलो प्लांट में दे रहे हैं। तो इसके साथ साथ ही कई बागवान या वाटर सोल्यूबल खादें डालते हैं, जिसमें यारा मिला कॉम्प्लेक्स आता है, तो उसमें बारह ग्यारह अठारह आता है, ग्यारह कंपनी का आता है, न्यूट्रीफीड का आता है, काफ़ी कंपनियों के आते हैं बारह ग्यारह अठारह, उसको भी आधा से आधा किलो से ऊपर डाल सकते हैं। उसके साथ साथ आप जो मेन चीज़ है वो है कि कैल्शियम नाइट्रेट को भी डाल सकते हैं। ये बागवान अपनी पॉकेट के अनुसार ही डालें, हम नहीं कहेंगे कि ये खाद डालें वो खाद डालें, लेकिन खाद डालना काफ़ी ज़रूरी है। तो लेकिन यदि हम अपनी बात करें तो हमने रॉयल के प्लांट में बारह ग्यारह बीस दस दस डाला है, तो ये डालना काफ़ी ज़रूरी है। लेकिन इसका डालने का समय है कि इसको सेब तोड़ने के तुरंत बाद ना डालें, इसको भी पंद्रह से बीस बीस दिन के बाद ही आप सॉइल की खाद डालें, जिससे कि प्लांट की इस टाइम ग्रोथ रुक जाएगी और जो भी हमने खादें दी है तो उसको प्लांट धीरे धीरे करके लेगा और उसको स्टोर करके रखेगा नेक्स्ट ईयर के लिए। तो Post harvest में खादों का काफ़ी महत्वपूर्ण रोल है। उसके साथ साथ जो आप पोषक तत्व देंगे, जैसे नाइट्रोजन दे रहे हैं, बोरोन दे रहे हैं।
जिंक दे रहे हैं, मिश मैग्नीशियम दे रहे हैं। यदि आपके पास कोई और भी कॉम्बिनेशन में जिसमें सारे ट्रेस एलिमेंट, माइक्रो और मैक्रो माइक्रो न्यूट्रिएंट है, उसको भी आप डाल सकते हैं, क्योंकि हमको बेस्ट Post harvest करना है जिससे नेक्स्ट ईयर की फसल हमारी ना टूटे। तो ये बागवान भाइयों, इसके साथ साथ हम एक चीज़ कहना चाहेंगे, जो हमारा हाई डेंसिटी है, इस बार हम थोड़ा उसमें एक्सपीरियंस एक्सपेरिमेंट कुछ और कर रहे हैं। तो इस बार हम Post harvest में जीवा अमृत जो हमने बना दिया है अभी तकरीबन तकरीबन हमने 400 लीटर पानी में अभी बना के रखा है। उसमें हमने जो एक जो ड्रम बनाया है तो उसमें हमने 80 लीटर गोमूत्र, 100 किलो गोबर, 4 किलो गुड़, 4 किलो बेसन और 3 से 4 किलो अपने ज़मीन की मिट्टी ली है या कहीं और जगह से मिट्टी लाई है जहाँ पे केमिकल नहीं पड़ा। तो हम Post harvest में अपने ऑर्चर्ड में इस बार जीवामृत की स्प्रे तो नहीं करेंगे, ऊपर स्प्रे तो हमने केमिकल की कर दी जिसमें हमने कॉप्रोफिक्स डाल दिया। अब नाइट्रोजन और जिंक बोरोन और मैग्नीशियम कुछ समय बाद डालेंगे। तो जो सॉइल की बात करेंगे, सॉइल में हम लोगों में हम अपनी बात करेंगे तो हमने इस बार जीवामृत डालना, जो प्राकृतिक खेती है उसके तहत ही हम अपनी सॉइल में ये चीज़ें डालेंगे। <clears throat> क्योंकि जीव अमृत डालने का एक जो मेरा अपना मकसद है कि हमने सॉइल को बचाना है, वो भी नेक्स्ट जनरेशन के लिए। ये जीव अमृत में यदि हम बात करें उसमें नाइट्रोजन भी है, फास्फोरस सोलेबल बैक्टीरिया भी है, पोटास सोलेबल बैक्टीरिया भी है और बाकी मेन जो माइक्रो न्यूट्रिएंट है जैसे बोरोन, जिंक वगैरह की थोड़ा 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 अंश उसमें रहता है। तो वही चीज़ जो हम खादे डालेंगे, केमिकल डालेंगे, वही चीज़ हमारी जीव अमृत में भी है। जीव अमृत बागवान भाइयों वहाँ भी डाल सकते हैं जहाँ आप केमिकल खेती करें। केमिकल केमिकल खेती के साथ भी आप जीव अमृत को डाल सकते हैं। और जीव अमृत एक ऐसी चीज़ है जो कि आपके केमिकल को अपटेक करने में भी सहायता देता है। और उसके साथ साथ जीव अमृत में ट्राइकोडर्मा और सूडोमोनास भी की भी कुछ स्पीसीज रहती है जो आपके रूट रॉट और रूट बोरर की रूट रॉट के लिए और सॉइल के जो बैक्टीरिया है उसको डेवलप करने के लिए काफ़ी बढ़िया चीज़ है जीवामृत। तो बागवान भाइयों, ये था आज का हमारा विषय। तो आप लोगों से विनम्र निवेदन भी है कि आप इस video को लाइक करें, शेयर करें। यदि आपके कोई सुझाव है आप ज़रूर दें, लेकिन आप Post harvest managemnt काफ़ी बढ़िया करें। लेकिन एक चीज़ कहना मैं भूल गया, जिस ऑर्चर्ड में अभी हुलिया फीड दिख रहा है तो उसमें आप हुलिया फीड को भी ही मैनेज करें। जैसे आप टाटा रोगर डाल सकते हैं, उससे कि हुलिया फीड अभी ऊपर ही मर जाएगा। और एक चीज़ और है, जिस ऑर्चर्ड में पत्ते निकल चुके हैं, बड़े कम रहे हैं, तो उसमें आप Post harvest 20 दिन की अपेक्षा थोड़ा जल्दी कर दें, क्योंकि जहाँ लीफ ही नहीं रहेंगे तो Post harvest करने का कोई भी मतलब नहीं है। बाकी आप इस video को ज़रूर लाइक और शेयर करें। जय हिंद, जय Himachal.